कि नमस्कार स्टूडेंट स्वागत अपड़ी एंकर इंस्टूट में मैं दिव्यांशु सिंग आज आपको उता हूंगा नाकाउल सीडिंग पहले वीडियो उन्हें जाना था कि बाइस के बारे हैं वहम बात कर रहे हैं सीडिंग मैथट के बारे हैं अब पहले जालेज़ें सीडिंग मैथट होता क्या है there is always a possibility in a knockout tournament that strong team may be paired with weak team or all strong team might have been grouped in upper or lower half मतलब knockout trainer possibility होती है या तो सारी weak team एक तरफ हो जाएंगे या तो सारी strong team एक तरफ हो जाएंगे in this way some strong team have the possibility to be eliminated in the primary round मतलब पहले round में अगर कोई अच्छे चीटी में भिरती है तो एक अच्छे team जाती है बाहर हो जाती है to avoid such a situation seeding method is used इसको हटाने के लिए हमने कौन से method यूज किया है seeding method यूज किया है in this method the strong team are selected to keep them at appropriate place in a fixture उनके लिए एक appropriate place होती है जहां उनको fix कर दिया जाता है for the selection of strong team the organization must be well aware regarding the previous performance of the team और जो selection team होती है उनको सही जहन से पता होता है कि कौन सी team क्या performance देती है उसी हिसाब से वो उस team को fix करते हैं if two team are to be selected then one team is kept on the top of the upper half and second team is kept to the last of the lower half मतला जैसे यह first team के last में एक fix कर दिया गया है और एक उपर एक fix कर दिया गया है if four team are to be selected the first two team will be kept at the place main team involved the third team will be kept on the top of the lower half यह देखिए third team कहां पे kept की गई है lower half के lower half के कहां पे first है यह lower half है और यह क्या है upper half है तो lower half के जो upper half वो कौन सा है the third seeded team will be kept on the top of the lower half and four seeded team will be kept in at the lowest place in the upper half upper half का lowest part कौन सा यह है तो यहां पे कौन सा put की है team by four team put की है all team are except seeded team are kept the fixture by lords देखिए पहली team जो मझभूत है उसो कहां रखा गया है by one में lower half के सबसे last team में फिर upper half के सबसे उपर रखा गया है फिर lower half के upper half में यहां पे by three पे रखा गया और upper half के lower half में पे फोर रखा गया अब कैसे रखा गया है फॉर्मूला हमने पिछले वीडियो में दिखा ही था कि एन प्लस वन को करेंगे अपॉन टू करेंगे तो यह सिक्स आ जाएगा तो इसमें एक लाइन खिज़े जाएगे अब मैथट कैसे है पहले टू और त्री से मैच हुआ तो तू जीता फॉर और फाइफ से मैच हुआ त से जीता और 10 और 11 से वा तो कौन जीता 10 जीता यह फर्स्ट राउंड है तो यह सेकेंड राउंड है यह था राउंड और इस दर फोड को हुआ तो विनर कौन वना 6 हमारा क्या है विनर हमने सीदिंग मैथट यह बात किया अब हम बात करते हैं किस्पशल सीविग की प्लेयर पार्टिसिपेड डालिक्ली इन क्वाटर फाइनल आख सेमिसानल दिद नाट वेट पॉर लोंगल दिलीस है यह हमने यह फर्स कि यह सेक्ंड राउंड है यह थर्ड राउंड है और यह फॉर्थ राउंड वाרה यह फिल्ड तो फार्स सेकंड फॉर्द व्रण b फॉर्स great इसमें देख्यां बंजल मतलब एक 10 से एकलांट कीजिये तेम प्लेयर है तो इसको अजिए तो 5 सा應該 तुछ पाँच और फिर दर एक दो तीम चार पांच सरफ आठ नौ नौ प्लस एक क्या तो पांच आया इसको पांच मैं आपको बता जेता हूं कि लेग को क्या बोलते हैं राउंड रॉबिं टूनामेंट ये आपने पहले वीडियो में बताया था लेकिन आप एक बार फिर से जान रीचे कि लेग और राउंड रॉबिं टूनामेंट होता क्या है लेग टूनामेंट is also called राउंड रॉबिं टूनामेंट मिश्टर बर्गर वाथ फर्स पर्सन वो इमाइजेंड अबाउर्ड लीग टूनामेंट और ओनिंग तो दैट is also called बर्गर सिस्टम देखे लोग लीग टूनामेंट को हम क्या बोलते हैं राउंड रॉबिं टूनामेंट बोलते हैं मिश्टर बर्गर जो थे वो पहले पर्सन थे जिन्होंने लीग टूनामेंट को इमाजें किया था इसी वह जैसे इस टूनामेंट को हम इसको हम बर्गर सिस्टम भी कहते हैं according to this टूनामेंट each team play with every other team once if it is single league tournament if it is double league tournament each team play with every other teams twice मतलाग अगर यह single league tournament है तो एक team एक बार सबसे खेलेगी अगर double league team है तो यह सारी team से दो बार खेलेगी in these tournament every team play with every other team irrespectively of victory or defeat अगर वो हारती है यह जीतती तभी यह दो दो बार के लिए it can be called the best type of tournament because it provides the maximum number of opportunity to show the best performance यह क्या है इसमें क्या होदा है कि हार team को अपना best करने के लिए opportunity मिलती है in fact there is no chance of elimination and the real winner is picked up easily at time जो उस जीत का हगतार होता है वह ही team जीतती है अब कितने types के tournament होते हैं हमें पता है क्या single league tournament double league tournament single league tournament क्या है है team दूसरे team से एक बार match खेलती है इसका formula क्या है n bracket में इसका formula n bracket n minus 1 upon 2 n किसे represent करता है here n means the number of teams double league tournament क्या होता है in double league tournament every team play with every team twice the number of matches is determining किसके formula होता है n minus 1 upon 2 यह इसका formula यह नहीं इसमें 2 नहीं करता है sorry इसमें क्या रहेगा n bracket में n minus 1 e double league tournament का formula है कैसे हम निकालते हैं अब advantage of league tournament के बाद कर लेते हैं only strong and deserving team get victory in the tournament जो strong team होगी और deserve करती है वरी team जीतेगी every team gets full opportunity to show its efficiency or performance सारी team अपनी पूरी अपर काबियत दिखाएंगे उस match में sport and games can be made more popular through league tournament only to a maximum number of matches देखें league tournament में क्या होता है कि जब ज्यादा matches होते है तो उसकी जो popularity रहती है वो क्या हो जाती बढ़ जाती है appropriate opportunity are available to player to improve their performance और सारे player को अपनी काबियत दिखाएंगे लिए opportunities मिलती है और six-letter spectres also get good opportunity to watch many games और जो जनता होती है उसको match देखने में ज्यादा match देखने में मजा आता है अब disadvantage जान लेते हैं disadvantage of league tournament it requires more time इसमें क्या होता है जादा time लगता है it costs more और अगर वो रहेंगे खेलेंगे तो उनका क्या है खर्चे जादा लगेगा it costs more the team coming from the far and wide generally face more problem because such tournament waste their time and money it requires more arrangement for sports official and teams अब उनकी देख रहें के लिए सारी टीमों के लिए क्या होता है about वो वैसा खर्च होता है और time बहुत लगता है अब हम बात करेंगे procedure of fixture in league tournament अब हम बात कर रहे है procedure of fixture in league tournament पहला है cyclic method तूसरा staircase method अब हम cyclic method की बात करते हैं तो cyclic method को हम और ली बता देते हैं और आप लोग रिठ लीजएगा in cycle method if the number of team is even the team number one is fixed on the top of right hand side and then other team number is ascending order consecutively downward and then upward on the left side मतलग कि अगर कोई even number होगा तो जैसे एक team क्या हो जाएगी fixed हो जाएगी और जैसे fix होगी right hand side fixed हो जाएगी और वो ascending order में downward step से घूमती रहेगी फिर सुन्येगा in cycle method if the number of team is even the team number one is fixed on the top of right hand side and then other team number in ascending order consecutively downward and then upward on the left side मैं भी इसको समझाओंगा लेकिन पहले आप लिख लीजए इसे जिसे आपको असानी होगी लिखने में फिर if the number of team is odd अगल team odd है तो क्या होगा the by is fixed on the right side on the top of the right side if the number of team is in odd the by is fixed on the top of the right side the rest of the procedure remains the same team are rotated in a clockwise direction by fixed हो जाएगी right side में और वो clockwise में क्या होगा अब मैं इसे करके दिखाता हूं कि मैंने क्या समझाया अभी क्या लिखवाया अब देखिए हम पहले बात करेंगे इवेन नंबर की कि जब इवेन नंबर होगा तक क्या होगा जिसे कि fixer of six team हमने six team की बात की थी तो total number of team कितनी है six है formula मेंने क्या बताया था number of matches चाहूंगे n bracket में n-1 upon two तो six team में है six minus one तो five आग गया six five जे 30 और इसको करा तो कितने matches होंगे 15 matches होंगे कितने matches होंगे 15 number of round कितने होंगे n-1 तो six minus one five rounds first second third fourth fifth मैंने आपसे क्या का था कि अगर the team number is one उसे हम क्या कर देंगे देखे हमने right hand side क्या कर गया है fix कर दिया उसके बाद हम ascending order में rotate करते रहें तो one देखे यह six था यहां पर six आ गया यहां पर यह पर यह six था चल लगया नीशे चल लगया फिर कहा गया इधर आया फिर इधर आया इधर आया तो यह जो है यह चलता अब हम देखेंगे अगर समझ में आ गया हो तो उसके बाद हम बताएंगे कि even odd number में का था अभी देखेंगे इवन नमबर को आप देख लिए फिर्स था फिर्स कर दिया उसके बाद हम क्या कर रहे हैं ascending order में इसको डाउन वर्ड से अपवर्ड लेफ साइड में लेके जा रहे हैं ले जा रहे हैं कि नहीं ला जा रहे हैं अब हम बात करेंगे 5 teams की अभी हमने even की बात किया किसकी बात करेंगे odd की बात करेंगे अब हम बात कर रहा है odd teams की बात कर रहा है तो हमने fixer किसका बनाया है 5 teams का total number of team कितनी है 5 इसको भी इस formula किया तो कितने match आए 10 matches आए अब इसमें हम लोग जब odd हैगा तो minus one नहीं करेंगे इसमें कितने number of rounds कितने है 5 rounds है अब हम क्या करती है 22 को क्या करती है fix करती है और सारी team हों क्या कर रहे है clockwise rotate कर रहे है तो 2 आया फिर 3,4,5 फिर क्या है 5 नीचे आगए 1 नीचे आगए तो 5 किदर आया उपर आगए फिर 1,2,3,4,5 फिर यह आया 1,2,3,4,5 फिर 3,4,5,1,2 फिर 2,3,4,1,5 तो इस प्रकार से हमारा क्या बनेगा cycling method बनेगा अब हम बात करेंगे steer case method के अब आपको cycling method में odd निकालना आगए odd निकालना आगए हम बात करेंगे steer case method के steer case method के steer case method क्या होता है in steer case method fixture are made just like a ladder आर आ steer case जैसे कि सीड़ी जैसे बनती है उस तरह का steer case method होता है this method is the easiest method यह method क्या है सबसे easiest method किस वज़े से है because no buy is given to any team and there is no problem of odd and even number of team इसमें कोई भी बाइन नहीं होती है और किसी भी टीम को odd और even number का problem नहीं होता है तो अब हम बनाते हैं कैसा steer case method बनता है देखिए यह है आपका steer case method जैसे 1,2,1,3,1,4,1,5,1,6,1,7,1,8,1,9 फिर उसका तो 3,2,4,2,5,2,6,2,7,2,8,2,9,3,4,3,5,3,6,3,7,3,8,3,9,4,5,4,6,4,7,4,8,4,9 फिर उसका method से यह बने गया है तो इस तरह यह है हमारा entrada के नाते अब हमारा planning in sports हमारा क्या हो गया है खतम हो गया है अब हम इसके बात next video में बात किसी करेंगे आग नेक्स वीडियों में बात करेंगे sports and nutrition की planning और sports हमारा क्या हो गया है कोई तरीके से complete हो गया है